हेलो स्टूडेंट, मैं सनी आप सभी का आपके अपने चैनल इलेक्ट्रिकल research academy के ऑनलाइन पोर्टल पर स्वागत करता हूं। आज फिर एक नए टॉपिक के साथ हैं जिसमें आप लोग को सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है, उस याद रखने में परेशानी होती है, उसको हम लोग याद इस तरीके से रखेंगे कि आप कभी भूल नहीं पाएंगे, क्योंकि इसका प्रयोग आप पहले भी कर चुके हैं सिक्स सेवन्थ एट के मैथ के सब्जेक्ट में। ठीक है, तो इसी को मद्देनज़र हम लोग आज का सेशन इसमें जोड़ते हैं और एक कड़ी और बढ़ाते हैं जो कि हमारा होगा इम्पीडेंस, Admittance और power triangle के क्वेश्चन, और बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। एसी सर्किट मतलब समझ रहे हो, बेसिक का रामबाण है, कहीं ना कहीं से उठाएगा जरूर, कोई भी ऐसा पेपर नहीं जो एसी सर्किट से क्वेश्चन न पूछे। ठीक है, चुंबक से भले ही ना पूछे मगर एसी सर्किट से जरूर पूछेगा। ठीक है ना, तो इसकी इंपॉर्टेंस तो तुम समझते हो। ठीक है, तो बाबू सेशन पसंद आए तो इसको लाइक कर देना, चैनल पर नए हो गए तो सब्सक्राइब कर लेना। अपना चैनल है, तुम्हारा चैनल है, खुद का चैनल है, ठीक है, बनाना तुम्हारा काम है, सही है। और कॉन्सेप्ट और पढ़ाई के लिए, लिए नई वीडियो देना मेरा काम है। ठीक है, तो आप सेशन स्टार्ट करते हैं। देखो पहले पढ़ते हैं impedance triangle क्या होता है। ठीक है, इम्पीडेंस जैसा कि हम जानते हैं कि एसी सर्किट में कुल परिपथ में लगने वाले, एसी परिपथ में लगने वाले कुल प्रतिरोध या फिर कुल विरोधी बल जो कि करंट का विरोध करते हैं, ठीक है, वो कितना उसको इम्पीडेंस करते हैं। इम्पीडेंस तो दिखाना चाहें तो इम्पीडेंस हमेशा तुमको पता है कि सर जी जेड से इम्पीडेंस को दिखाते हैं, जिसको हिंदी में लिख देते हैं एक बार इम्पीडेंस। ठीक है, इसको बोलते क्या है सर हिंदी में? प्रति प्रतिबाधा बोलते हैं, सही है ना। ठीक है, इसी में जब इम्पीडेंस की बात करती हैं तो ये इम्पीडेंस जो होता है कई सारी चीज़ों का मिक्सचर होता है, जिसमें से पहला हमारा क्या है सर? प्रतिरोध। impedance triangle की बात हो रही है, याद रखना। इस वाले पहला इस ट्रायंगल को पढ़ेंगे, दोबारा ये पढ़ेंगे, तीसरा ये पढ़ेंगे, वन टू थ्री। ठीक है, रेसिस्टेंस सर जी प्रतिरोध बोलते हैं, कोई बात नहीं है। तीसरा क्या होता है सर जी? रिएक्टेंस बोलते हैं ना जी, रिएक्टेंस क्या बोलते हैं? प्रतिघात ना, प्रतिघात बोलते हैं। इसको तो जेड से दिखा दिए, इसको जेड से दिखाते हैं, इसको सर are से दिखाते हैं, इसको एक्स से दिखाते हैं। कितना इंपॉर्टेंट है तुमको पता है। ठीक है, तो देखो जब भी एक ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं तो ट्रायंगल किस ट्रायंगल का ड्रॉ करते हैं? ना आइसोस्केलस ना स्केलस, बस हम राइट एंगल ट्रायंगल यानी जिसको समकोण त्रिभुज कहते हैं उसका प्रयोग करते हैं। ठीक है, समकोण त्रिभुज का प्रयोग करेंगे। समकोण त्रिभुज मतलब समझते हो नब्बे डिग्री। ठीक है, नब्बे डिग्री ही होता है ना, हाँ तो नब्बे डिग्री होता है। ठीक है, और नब्बे डिग्री तो ट्रिग्नोमेट्री में जरूर पढ़े होंगे, त्रिकोणमिति में एट नाइन टेन में, बस उसी का यहाँ पे यूज कर देंगे और कुछ नहीं करना है। ठीक है, आराम से कर लोगे, बहुत तेज हो तुम लोग। चलो ये हमारा नब्बे डिग्री होता था, ठीक है। अगर ये कोण होता था, याद रखना, जब ये मान लो ये फाइव कोण होता था, इस, इसके सामने वाला हमेशा क्या होता था, तो इसको हम लोग कहते थे एल यानी लंब कहते थे। जिस पे कोण बनता था इसको क्या कहते थे सर, बेस यानी आधार कहते थे। और ये जो होता था हाइपोटेनियस यानी कर्ण कहते थे, ठीक है। हमको पता है पाइथागोरस के हिसाब से क्या लगाते हैं, पाइथागोरस साहब भी तो थे एक, जो कि हमेशा कहाँ लगता था, समकोण में। पाइथागोरस प्रमेय कहता था, क्या कहता था कि कर्ण का, इसको कर्ण बोलते हैं, लिख देना, इसको कर्ण बोलते हैं, इसको लंब बोलते हैं, इसको आधार बोलते थे, यही कहते थे ना। हाँ, तो कर्ण का वर्ग किसके बराबर होगा, आधार के वर्ग प्लस लंब के वर्ग के बराबर होगा। या फिर इसको लिखना चाहें तो एच बराबर और क्या लिख सकते हैं सर, रूट में आधार के स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, यही होता था। अब देखो हमारा जो एक्चुअल बनता है वो क्या बनता है, बेस पे अधिकतर हम किसको रखते हैं, हमेशा प्रतिरोध को रखते हैं। क्यों? क्योंकि प्रतिरोध में क्या होता है, वोल्टेज और करंट सेम फेज में होते हैं, इसलिए रेसिस्टेंस को नीचे रखते हैं, ठीक है। क्योंकि वोल्टेज तथा करंट हमेशा सेम फेज में होते हैं, इसलिए आधार पर रखा जाता है, ठीक है। अब वोल्टेज और करंट का अंतर कहाँ देखने को मिलता है, तभी प्रतिघात में दिखता है। अब वो प्रेरकीय प्रतिघात है कि कैपेसिटिव संधारित्र प्रतिघात है, जिससे कभी वी की वैल्यू आ सकती है, आगे हो सकती है, कभी आई की, और वो डिपेंड किस पे करेगा, उसके खुद के एक्सएल या एक्सी के मान पे, तो उस पर नहीं जाते हैं फिलहाल। जब ये आर है तो ये हमारा क्या हो जाता है, एक्स हो जाता है, और ये हमारा तो तुल्यांक निकल के आता है ना, तो इसको जेड लिख सकते हैं। कोई दिक्कत है नहीं सर जी। तो जेड बराबर हमारा क्या हो जाता है प्रमेय, पाइथागोरस से देखें तो पाइथागोरस प्रमेय एच स्क्वायर बराबर यानी जेड स्क्वायर बराबर आधार क्या है, आर है, तो सर ये आर का स्क्वायर, ये क्या है, लंब एक्स है, तो सर ये एक्स का स्क्वायर। इसको लिखना चाहें तो जेड बराबर सर लिख भी सकते हैं R square plus X square, ठीक है। तो ये समझ गए कितना इंपॉर्टेंट है। और इस पर सवाल आते हैं जी, सवाल क्या आते हैं तुमको ही पता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, ये जो एक्स स्क्वायर है, एक्स की जगह हम क्या लिख सकते हैं, कभी कभी एक्सएल भी हो सकता है, एक्सी भी हो सकता है, या एक्सएल माइनस एक्सी या एक्सी माइनस एक्सएल भी हो सकता है। जैसा जिसका मान बड़ा हुआ छोटा होगा माइनस हो जाएगा, नहीं तो प्रतिघात यानी प्रेरकीय प्रतिघात और संधारित्र प्रतिघात दोनों हो सकते हैं। किसके जगह पे, ये हमारे एक्स के जगह पे, ठीक है। इसको याद रखना, कोई दिक्कत है नहीं सर जी। अब देखो यहाँ पे हम पता है कि कलांतर किसको दिखाते हैं, कलांतर कैसे निकलता है, कलांतर मतलब वी तथा आई के बीच का अंतर, कलांतर मतलब बीच भी तथा आई के बीच का अंतर क्या कहलाता है, कला अंतर, जिसको फेज एंगल बोलते हैं, फेज डिफरेंस बोलते हैं, ठीक है। तो कलांतर कैसे निकलता है, भी और आई के बीच में अंतर तो होगा ही होगा, क्योंकि सर जी हम एसी सर्किट में पढ़ते हैं ट्रायंगल, ठीक है। तो कलांतर कैसे निकलता है, इसको हमेशा किससे दिखाते हैं सर, टेन फाइव से दिखाते हैं, टेन फाइव, क्योंकि हम फाइव है ना तो उसका टेन ले लेते हैं। टेन फाइव बराबर क्या होता है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, लाल बटे कक्का होता है ना, तो परपेंडिकुलर बटे बेस यानी लंब बटे आधार, यही लिखते हो ना। तो लंब कितना है हमारा सर, एक्स है, आधार कितना है, आर है। अब देखो वही बोलने, अगर आर एक्स नहीं होता तो यहाँ पे हो सकता है कि एक्सएल लिख सकते हो बटे आर, या फिर क्या लिख सकते हो, जो वैल्यू लिखा रहे। अगर यहाँ पे एक्स ही होगा तो एक्स लिख देना, एक्स आर लिख रहेगा तो ये आर, कुछ भी लिख सकते हो। ये तुम्हारा कलांतर निकल जाता है, बहुत आसान तरीका होता है कलांतर निकालने का, कलांतर ऐसे निकलता है, ठीक है। यानी तुमको इसका मान दे दिया है, इसका मान दे दिया है, तो ये फाई निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। और जब ये फाई निकल गया यानी तुमको कोड निकाल ली, तो कभी कभी जब पावर फैक्टर पूछेगा, और जब पावर फैक्टर पूछेगा तब क्या दांत दिखाओगे, तो सर हमको पता है कि पावर फैक्टर क्या होता है, कॉस किसका, कोसाइन किसका लेना पड़ता है, फाई का। तो यहाँ से तुम कला, कला तो निकाल ही लियो, कलांतर यानी कला अंतर यानी कोण तुम निकाल ही चुके हो, और वहाँ कोण का कोसाइन कर दोगे तो तुम्हारा क्या होगा, पावर फैक्टर निकल जाएगा। अच्छा, जब कलांतर निकालते हैं तो क्या होता है, कॉस फाई बराबर क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण, यही होता है ना, आधार बटे कर्ण। तो आधार हमारा क्या है, आर, ये क्या है हमारा जेड, तो क्या लिख सकते हैं, यही होता है ना कॉस फाई बराबर आर बाई जेड, ये हमारा क्या हो सकता है, पावर फैक्टर। अब देखो याद रखने कभी जरूरत है नहीं, सर जी इस कोड से कॉस फाई बराबर क्या होता है, आर बटे आर बाई जेड, यानी कॉस थीटा का मतलब होता है आधार बटे का, यहाँ पे हम लिख के दिखा दिए पावर फैक्टर, सही है। अब देखो Admittance triangle देखेंगे तो कैसे निकलेगा, Admittance triangle की बात कर रहे हैं, देखना ध्यान से, Admittance भी निकाल देंगे इसी में, तुम सॉफ्ट हो जाओगे। और ये तो जब अगर इम्पीडेंस समझ में आ गया तो Admittance तो और आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखो हमको पता है कि Admittance जो होता है किसका होता है, इम्पीडेंस का उल्टा होता है, होता है ना, जिसको किससे दिखाते हैं, ये वाई से दिखाते हैं, और इम्पीडेंस को जेड से दिखाते हैं, सही है। तो इसको लिख सकते हैं, अगर वाई बराबर एक बटा जेड हो सकता है तो आर की जगह क्या हो सकता है, वन अपॉन जी हो सकता है, ठीक है। आर की जगह इसलिए बराबर का साइन लिखा रहे, नहीं समानुपाती लगाना पड़ता है, ठीक है। और एक्स की जगह क्या लिखना पड़ता है, एक बटा बी, क्योंकि रिएक्टेंस को उल्टा क्या होता है, ससेप्टेंस होता है, ठीक है। रिएक्टेंस को उल्टा ससेप्टेंस होता है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, देखो क्या लिख सकते हैं, ये सारी चीज लिखी हुई है, कोई दिक्कत नहीं, इसको हटा देते हैं। क्या हो जाएगा तब हमारा, तो सर यानी यहाँ पे हम क्या लग, हमको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, अगर ये फाइल लेके चल रहे हैं तो सर यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा वाई इम्पीडेंस, क्योंकि उल्टा है। यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा सर, बी लिखना पड़ेगा, और यहाँ पे जी लिखना पड़ेगा। कोई प्रभाव नहीं दिखेगा जी, केवल उल्टा दिखेगा। देख रहे हो, सबका उल्टा किए तो सबका उल्टा कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है, सही है। यानी यहाँ पे जो जेड था उसके जगह क्या हो जाएगा हमारा, वाई हो जाएगा। जहाँ आर था वहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा सर, जी हो जाएगा, और जब वो होगा वहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, बी स्क्वायर। और तुमको नहीं लगता कि ये कहीं पढ़े हैं, पढ़े हो ना, हाँ पता है, पढ़े हो गए, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ये, ठीक है। यानी इसको लिखना चाहो तो one upon Z square, one upon R square, one upon X square लिख दो, कोई गलती नहीं है, सब सही है, सब माफ, ठीक है। बस वही कहानी ये दिया हुआ है इम्पिडेंस एम्पीडेंस, ठीक है। तो यहाँ पे वाई बराबर लिखना चाहोगे तो क्या हो जाएगा, रूट में G square plus B square हो जाएगा, ठीक है। इसको याद रखना, ये भी बहुत ज़्यादा इस पर सवाल आते हैं, इस पर तो सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसकी इकाई ओम, तो इसका इसकी इकाई क्या होती है, महो। इसकी इकाई ओम, तो इसकी भी इकाई क्या होगी, महो। इसकी भी इकाई महो, और इसकी भी इकाई क्या होती है, महो। याद रखना सबकी इकाई महो होती है, ठीक है, क्योंकि प्रतिरोध का उल्टा होता है। अच्छा, यहाँ पे अगर टेन फाइव यानी कलांतर फिर निकालना चाहो तो क्या निकलेगा, टेन फाइव बराबर फिर हो गया, हो जाएगा ना टेन फाइव बराबर लंब बटे आधार। लंब क्या है हमारा, बी है, आधार क्या है हमारा, जी है, ठीक है, यही है ना। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, सब्टेंस, इसको याद रखना। और ये क्या होता है हमारा, कंडक्टेंस। तब भी निकलोगे तब भी तुम्हारा क्या निकल के आएगा सर जी, यहाँ पे हमारा टेन फाइव ही निकल के आएगा, यानी कलांतर ही निकल कर आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अच्छा, पावर फैक्टर की बात करो, तो सर कॉस फाई से ही दिखाते हैं किसको, पावर फैक्टर को। तो कॉस फाई बराबर क्या हो जाएगा, फिर वही कहानी होगी, कॉस फाई बराबर बटे आधार बटे कर्ण हो जाएगा, बराबर आधार हमारा क्या है, जी है, कर्ण हमारा क्या है, वाई है। तो क्या लिख सकते हैं, आधार बटे कर्ण लिख दिए तो हमारा ये पावर फैक्टर निकल के चलाया। यानी इस ट्रायंगल से भी चाहो तो पावर फैक्टर निकल सकता है, इससे भी चाहो तो पावर फैक्टर निकल सकता है, कोई दिक्कत नहीं, दोनों से पावर फैक्टर निकलता है। इसलिए बोलते हैं ना कॉस फाई बराबर आर बाई जेड या कॉस बराबर जी वाई बाई। और देखो एक और जानते हो कॉस फाई का फार्मूला, ट्रू पावर बटे अपेरेंट पावर, जानते हो तो वो कहाँ से आया, तो ये देखते हैं। तो यानी ये, ये हमारा कौन सा था, ये पहला है, दूसरा है और तीसरा आते किस पे, power triangle पे। power triangle बना, आसान है, I hope समझ में आ रहा होगा जी। तो पसंद आए तो अपने ई आर ए चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना, यानी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। बहुत अच्छे से बहुत क्लियरिटी से समझाने का प्रयास कर रहे हैं, I hope समझ में भी आ रहा होगा। फिर वही 90 डिग्री बनाएंगे हर बार की तरह, ठीक है। अच्छा ये हमारा क्या है सर, ये फाई चल रहा है। देखो सब कहानी वही रहती है, हमेशा प्रतिरोध के कारण हमेशा जो पावर क्षय होता है उसको क्या बोलते हैं, ट्रू पावर, यानी वास्तविक शक्ति, उसको पी से दिखाते हैं। रिएक्टेंस के कारण जो पावर ड्रॉप होता है, रिएक्टेंस यानी प्रतिघात के कारण, उसको हमेशा दिखाते हैं किससे, क्यू से दिखाते हैं, ठीक है। रिएक्टिव पावर, इसको क्या बोलते हैं, ट्रू पावर, वास्तविक शक्ति, ठीक है, या रियल पावर भी बोलते हैं। ये क्या होती है हमारी प्रतिकारी शक्ति, प्रतिकारी शक्ति। और ये जो हमारा होता है यह, इसको बोलते हैं आभासी, आभासी शक्ति, ठीक है, याद रखना आभासी शक्ति बोलते हैं, सही है, आभासी शक्ति। इसकी यूनिट की बात करें तो सर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। इसकी यूनिट वाट होती है, इसकी यूनिट क्या होती है, वी ए आर होती है। याद रखना जो तुम के वी ए आर लगाते हो ना, उसकी यूनिट देख के लगाते हैं तो वी ए आर हो जाएगा, और इसकी वोल्ट एम्पियर होती है। ये सब सारी चीज़ें याद रखना, वोल्ट एम्पियर किसकी होती है। अब देखो यहाँ पे फिर वही अगर पाइथागोरस प्रमेय लगाए तो किसकी बात हो रही है, ये सर power triangle है, power triangle है, ठीक है। अगर यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगाए तो क्या होगा, पाइथागोरस प्रमेय लगाने पे कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग कितना है सर, ये है हमारा एस स्क्वायर, किसके बराबर होगा सर, आधार के कर्ण के, सॉरी आधार के वर्ग के और लंब के वर्ग के, क्या हो जाएगा क्यू स्क्वायर। ये सवाल देखते हो कहाँ पूछा जाता है, अधिकतर तुम्हारे यूथ की बुक में कहीं भी कंपटीशन में ये क्वेश्चन छपे मिलेंगे तुमको, ठीक है। इतना ये हो गया। और आगे देखो तो इसको क्या लिख सकते हो, अपेरेंट पावर ऐसे लिखा मिलता है, अपेरेंट यानी आभासी शक्ति बटे Real power plus reactive power, ऐसा लिखा मिलता है। हाँ सर ऐसा लिखा मिलता है, यानी एक ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। इस पर इन सब पे न्यूमेरिकल आता है, क्या आता है, न्यूमेरिकल आता है। अब देखो इसको और कैसे चाहो तो लिख सकते हो सर, ये हो जाएगा यस स्क्वायर बराबर, सॉरी यहाँ पे रूट ये स्क्वायर नहीं होगा, पी का स्क्वायर प्लस किसका, क्यू का स्क्वायर, यही होता है। बस ये तुम्हारे फॉर्मूले हो गए, ठीक है। ये सब बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। और इसमें एक चीज़ देखेंगे क्या, तो इसमें एक चीज़ देखें टेन फाइव बराबर, यानी कलांतर निकालना चाहें तो कैसे निकलेगा, तो टेन फाइव बराबर सर फिर वही लग जाएगा। टेन फाइव बराबर क्या था जी हमारा, लंब बटे आधार, तो लंब हमारा क्या है, क्यू है, बटे आधार क्या है, पी है। इसको क्या बोलते हैं, वी ए आर बटे वॉट. इसको याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी प्रतिकारी शक्ति बटे वास्तविक शक्ति, इससे कलांतर निकलता है। और देखो अब एक लास्ट चीज फंस गया हमारा क्या, पावर फैक्टर कैसे निकालते हो, तो सर जी कॉस फाइव बराबर ही पावर फैक्टर देखते हैं ना, और तुमको ये फार्मूला भी याद होगा कि कॉस फाइव बराबर और कुछ नहीं होता है, रियल बटे आभासी, यही पढ़ते हो ना, पी बटे एस, यानी रियल हमारा क्या है, आधार बटे कर्ण, यही पढ़ते हो ना, आधार बटे कर्ण, तो वही तो लिखे हैं आधार बटे कर्ण, और ये तुमको याद है, ठीक है। तो याद नहीं है तब भी ट्रायंगल बनाओ, फटाक से आंसर ला दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यानी लिखना चाहें तो कॉस फाइव बराबर क्या लिख सकते हैं सर जी, फार्मूला क्या होता है, पी अपॉन यस। इसको लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, पी को sir V I cos phi, और इसको एस को लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, वी आई, वी आई से वी आई काट दिए और हमारा पता चल गया कॉस फाई आ रहा है, यानी एल एच एस बराबर आर एच एस, यानी सर जी ये वाला हमारा सारा पोर्शन सही है। अगर देखो फॉर्मूले की बात करें तो क्या होता है, लिख देते हैं यहाँ पे, तो सर जी पी बराबर होता है वी आई कॉस फाई, किसमें होता है, वॉट में यूनिट। क्यू बराबर देखना चाहे तो क्या होता है sir ji, V I sine phi, किसमें होती है यूनिट, वी ए आर में। और यस बराबर देखें तो क्या होता है, वी आई, और यूनिट क्या होती है, वोल्ट एम्पियर। देख लो कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें तुमको सारी हर एक चीज़ को एक वीडियो में देखने का प्रयास किया गया है। और ये देख सकते हो नीचे क्या क्या चीज़ें लगी हुई है, ठीक है। टेन फाइव बराबर ये फलान ढिमकाना दिख रहा है, सही है, नीचे नहीं दिखा होगा बाद में, शायद सॉरी उसके लिए, मगर अभी दिख गया होगा शायद, ठीक है। तो ये जो चीज़ लिखी हो ये सब चीज़ें देखो एक पेज पे इसलिए बताने का प्रयास करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कि इसको स्क्रीनशॉट मारो, मोबाइल में रख लो और कहीं पे भी पढ़ना हो पढ़ लो। तो देख रहे होगे क्या क्या चीज़ें, कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं, ठीक है। तो आज के सेशन यहीं पे ऑफ करें, सही है। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much and all the very best. Channel पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, पसंद आए तो शेयर कर दो और लाइक जरूर कर देना ये वाला थंब, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you very much and all the very best. Vande Mataram.